नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज करता हूं आप सभी का फिर से स्वागत। और सितंबर का ये जो लास्ट वीडियो है जो कि 23 से लेकर 30 सितंबर तक के current affairs का आपका कवर करा देगा, उसको लेकर मैं आ चुका हूं। तो 23 से लेकर 30 सितंबर तक का जितना भी current affairs है उसको प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से अपन क्या कर लेने वाले हैं, तो एनालाइज कर लेने वाले हैं। थोड़ा सा मेरे को लग रहा है ब्राइटनेस कम है करके, तो ब्राइटनेस जो है उसे बढ़ा दिया जाए। चलिए, तो बिना टाइम को वेस्ट करे क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चलो ब्लैंक स्लाइड, तो एक साहित्यकार, तो देखो एक व्यक्ति है, नाम है इनका साहू जी। अब साहू जी Raipur है, इस का करे बर, पिक्चर देखे बर, समझ गए। अब कौन सा पिक्चर देखी से, तो पहला पिक्चर देखी से है लोरिक चंदा, और दूसरा पिक्चर देखी से ढोला मारू। तो पहला पिक्चर का देखी लोरिक चंदा, दूसरा पिक्चर का देखे ढोला मारू। अब पिक्चर देखत देखत ये का खा दिस, तो मिर्चा भजिया, और मिर्चा कैसे रहीस बिकट चुरपुर। तो साहू जी Raipur आइस, दू ठन पिक्चर देखिस, लोरिक चंदा ढोला मारू, का खाइस मिर्चा भजिया, मिर्चा कैसे रहीस बहुत चुरपुर। चलो अब साहित्यकार मिल जाए अपन ला, तो साहित्यकार है संत राम साहू जी, साहित्यकार संत राम साहू, ठीक है। संत से एक रचना जंवारा याद रख लेना। दूसर रचना लोरिक चंदा से चंदा लोरिक के काम कंदला, दूसरा ढोला मारू, तीसरा मिर्चा पताल, और चौथा गुरतुर चुरपुर। समझ में आ गया। तो साहू जी Raipur आइस, दोनों पिक्चर देखिस लोरिक चंदा ढोला मारू, मिर्चा भजिया खाइस, चुरपुर लागिस बहुत। साहू से संत राम साहू जी साहित्यकार, सा-, संत से का याद रखना, एक रचना जंवारा, ठीक। लोरिक चंदा, चंदा लोरिक के काम कंदला, ढोला मारू से ढोला मारू, ठीक। मिर्चा से है मिर्चा पताल, और चुरपुर, चुरपुर से है गुरतुर चुरपुर, ठीक। चलो अब स्टार्ट। बेसिकली सबसे पहले क्या करते हैं, तो जो लास्ट वीडियो है उसके क्वेश्चंस को देख लेते हैं। लास्ट वीडियो क्या था, इंटरनेशनल ग्रैंड मास्टर्स जो चेस टूर्नामेंट है उसका आयोजन कहाँ, तो Raipur.
नेक्स्ट, भूपेश बघेल जी ने राज्य में किस तारीख से समर्थन मूल्य पर धान खरीदी खरीदी की जाने की घोषणा की है? तो पता होगा यार, एक नवंबर बताए हूँ, फोन करत कोनो बिकट मोला, ठीक है, बोए बोए करत मोबाइल बोमियात है छत्तीसगढ़ी में कहते हैं। ठीक, छत्तीसगढ़ के किस जिले में पुलिस द्वारा प्रायोजित खाकी के रंग स्कूल के संग कार्यक्रम को golden book of world records में शामिल किया गया है? महासमुंद, ध्यान में होना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन था, किस अभियान के तहत राज्य में मूंग, उड़द, अरहर की खरीदी की जाएगी? पीएम आशा, इसके बारे में डिटेल में अपन लास्ट टाइम देखे थे। क्लियर है? चलिए अब आ जाते हैं इस जो समय को अपन देख रहे हैं उसके पहले इंपॉर्टेंट न्यूज़। तो सबसे पहले छत्तीसगढ़ सरकार बेटियों की सुरक्षा के लिए प्रारंभ करेगी क्या? हमर बेटी हमर मान अभियान। तो अगर सीधा सीधा मेंस में पेपर नंबर पाँच में पूछ दे इस योजना के बारे में थर्टी वर्ड्स में इसका क्या उद्देश्य है, तो याद रखिएगा उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव क्या है, बेटियों की सुरक्षा। अब सुरक्षा कैसे होगी तो देखिएगा, राज्य में जो महिला पुलिस के अधिकारी हैं, ऑफिसर्स और कर्मचारी, मतलब और जो ऑफिसर्स नहीं है लेकिन पुलिस में काम कर रहे हैं, ये लोग क्या करेंगे, सभी डिस्ट्रिक्ट्स में, जिले में जाएंगे, ठीक, और वहाँ के स्कूल्स और कॉलेजेस में जाएंगे। तो सभी जिलों के स्कूल्स और कॉलेजेस में जाएंगे और वहाँ जो बेटियाँ हैं उनके जो लीगल राइट्स हैं, कानूनी अधिकार हैं, इनके बारे में उनको इन्फॉर्मेशन देंगे, जानकारी देंगे। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको उनके कानूनी अधिकार के बारे में जानकारी नहीं होती, तो उनके साथ कभी कुछ गलत हो भी जाता है तो उनको पता नहीं होता है कि किस प्रकार से इसको हैंडल करना है, टैकल करना है। क्लियर है ये? इसके बाद गुड टच, बैड टच, छेड़खानी, यौन शोषण, साइबर क्राइम, इसके अलावा सोशल मीडिया क्राइम, इन सभी चीज़ों से बचाव और उनमें इनके अधिकार क्या-क्या हैं और किस प्रकार का गाइडेंस उनको चाहिए, तो गाइडेंस भी देंगे, अधिकारों के बारे में समझाएंगे भी उनको। क्लियर है? तो प्रॉपर इंफॉर्मेशन जो है महिला पुलिस के अधिकारी और कर्मचारी स्कूल्स और कॉलेजेस में जाकर बेटियों को देंगे। ठीक, किसके किसके बारे में, तो लीगल राइट्स क्या है, गुड टच, बैड टच, छेड़खानी, यौन शोषण, साइबर क्राइम, इसके अलावा सोशल मीडिया क्राइम से बचाव और इसमें उनके अधिकार क्या-क्या हैं। नेक्स्ट है भाई, अब जितने गर्ल्स स्कूल हैं और कॉलेजेस हैं, ठीक है, जहां पर गर्ल्स की या फीमेल्स की या विमेन की बहुत ज़्यादा उपस्थिति होती है, ऐसी बहुत सी जगहें होती हैं जिसमें गर्ल्स स्कूल है, कॉलेज है और बहुत सारी ऐसी बाहर भी जगहें होती हैं। इन सभी जगहों पर महिला पुलिस जो है, स्पेशल महिला पुलिस क्या करेगी, तो पेट्रोलिंग करेगी। तो महिला पुलिस क्या करेगी, स्पेशल पेट्रोलिंग करेगी। ठीक है भाई। बाद में इस योजना में और क्या होगा, तो एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया जाएगा, फिलहाल जारी नहीं किया गया है। ठीक है। इसके अलावा जो क्राइम अगेंस्ट विमेन है या महिलाओं से संबंधित जितने भी अपराध हैं उनकी विवेचना, इन्वेस्टिगेशन प्राथमिकता के आधार पर महिला विवेचक करेंगी। मतलब इन्वेस्टिगेशन के लिए इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर भी क्या होंगी, महिला होंगी। क्लियर है। अब इन्वेस्टिगेशन जो होगा उसके आधार पर आपको पता होगा कि एक चालान पेश किया जाता है, तो वो भी बेसिकली देखा जाएगा आईजी रेंज लेवल के अधिकारी के द्वारा कि सही समय पर ऐसे जो अपराध हैं उनके इन्वेस्टिगेशन के चालान पेश हो रहे हैं कि नहीं। मतलब ये पूरा पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी आईजी इंस्पेक्टर जनरल जो कि रेंज में पुलिस के सबसे बड़े अधिकारी होते हैं उनकी होगी। क्लियर है। तो ये तो योजना थी, ठीक है। अब योजना थर्टी वर्ड्स में सीधा उद्देश्य पूछ सकता है या थर्टी वर्ड्स में इस योजना के बारे में पूछ सकता है। क्लियर है, ठीक है। प्री में क्या कर सकता है, हमर बेटी हमर मान अभिमान अभियान संबंधित है और इसके बाद नीचे ऑप्शंस दे देगा, ठीक है। तो बेटियों की सुरक्षा से, बेटियों की पढ़ाई से, उनकी शादी से, इस प्रकार के ऑप्शंस आ जाएगा। इनमें से कोई नहीं, आपको क्या करना रहेगा, चॉइस करना रहेगा कि कौन सा सही है कौन सा गलत। क्लियर। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्या है, छत्तीसगढ़ को मिला पोषक अनाज अवार्ड 2022। तो हैदराबाद में भारत सरकार के Indian Institute of Millets Research, इसके द्वारा क्या किया गया, पोषक अनाज, अनाज अवार्ड जो है 2022 ये आयोजित किया गया। तो तेलंगाना के जो कृषि मंत्री श्री एस निरंजन रेड्डी ने मिलेट को, अरे रे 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 हाँ, मिलेट को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ को सर्वश्रेष्ठ उदीयमान मतलब राइजिंग स्टेट के रूप में क्या किया, पुरस्कृत किया या सम्मानित किया। आपको पता होना चाहिए कि टेंथ ऑफ जनवरी 2022 हमारा जो राज्य है छत्तीसगढ़, उसने क्या चालू किया, मिलेट मिशन। तो हमारे राज्य में जो मिलेट है इसकी खेती को क्या करना, बढ़ावा देना। इसके अलावा किसानों को इसके लिए ट्रेनिंग या प्रशिक्षण देना, अच्छी क्वालिटी के बीज उपलब्ध कराना, बीज मतलब सीड्स। इसके अलावा और क्या करना, तो एज अ होल मिलेट्स की उत्पादकता, प्रोडक्शन को बढ़ाना। इसके लिए क्या किया गया, मिलेट मिशन की शुरुआत की गई। और इसी के अंतर्गत आपको पता होना चाहिए कि कोदो, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कोदो मिलेट, फिर है कुटकी, इसको बोलते हैं स्मॉल मिलेट या लिटिल मिलेट भी बोल देते हैं, और उसके बाद है रागी, जिसको क्या बोलते हैं, फिंगर मिलेट।
इन सभी पर भी राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत इनपुट सब्सिडी दी जा रही है। मतलब वही नौ हजार रुपए का जो क्या है बोनस, इनपुट सब्सिडी दी जा रही है। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए स्टेट ने क्या किया है, तो कोदो कुटकी को थ्री थाउजेंड रुपीज़ के एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदने और रागी को थर्टी थ्री सेवेंटी सेवन रुपये प्रति क्विंटल पर खरीदने की व्यवस्था की। छत्तीसगढ़ सरकार की ओर से कौन खरीदेगा, तो छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ जो है उसके द्वारा खरीदा जाएगा। समझ में आया? तो बेसिकली इस प्रकार से हम लोग क्या कर रहे हैं, मिलेट्स जो हैं, ठीक है, उनकी खेती को बढ़ावा दे रहे हैं, किसानों को हम लोग क्या कर रहे हैं, ट्रेन कर रहे हैं, उसमें भी ध्यान दे रहे हैं। इसके अलावा क्या हो रहा है, तो अच्छे प्राइजेस पर मिलेट्स की खरीदी हो रही है। तो एज अ होल क्या हुआ कि मिलेट को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ को ये पुरस्कार या ये क्या मिला है, प्राइज़ जो है वो मिला है। क्लियर है कि नहीं? अब ये प्राइज़ लेने का कौन गए थे, तो राज्य लघु वनोपज संघ जो है ना, उसके विशेष प्रबंध संचालक, स्पेशल एमडी कह दो, Shri S S Bajaj, Shri S S Bajaj गए थे इस पुरस्कार को लेने के लिए। क्लियर? ठीक है भाई। अब प्री और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू, तो सीधा मेंस में मिलेट मिशन को पूछेगा थर्टी वर्ड्स में, मिलेट मिशन क्या है। क्लियर है? उसके बाद प्री में पूछ सकता है कि पोषक अनाज अवार्ड जो है 2022, उसमें राइजिंग स्टेट जो है ये अवार्ड किसको मिला है, तो याद रखना छत्तीसगढ़। कहाँ मिला है? हैदराबाद। ये भी हो सकता है। क्लियर है कि नहीं? ठीक। अच्छा, उसके बाद ये भी पूछ सकता है देश में कौन सा एकमात्र ऐसा राज्य है जो कि कोदो कुटकी और रागी इसको क्या कर रहा है, समर्थन मूल्य पर खरीद रहा है। आंसर क्या आएगा? छत्तीसगढ़। तो इस प्रकार से एमसीक्यूज आ सकते हैं और इसमें से सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आ सकता है। इसके अलावा एग्रीकल्चर या कृषि से संबंधित अगर किसी भी प्रकार का कोई ऐसे आ रहा है तो इस ऐसे में भी आप क्या कर सकते हैं, इस फैक्ट को यूज कर सकते हैं। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय कृषि मड़ई एग्री कार्निवाल 2022 का आयोजन 14 से 18 अक्टूबर 2022 तक। तो पहला प्री का क्वेश्चन, आयोजन कब से कब तक, तो 14 से 18 अक्टूबर। तो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय जो है आईजीकेवी, समझ में आया। इसके अलावा हमारा जो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है, इसके अलावा बहुत सारी नेशनल और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स जो हैं वो लोग मिलकर क्या कर रहे हैं, इस एग्री कार्निवाल को करा रहे हैं। ठीक है। तो कृषि मंत्री हैं हमारे श्री रविंद्र चौबे जी, उन्होंने क्या किया है, इसके लिए पोस्टर और ब्रोशर जो है इसका क्या किया है, विमोचन किया है, या एक तरीके से पहली बार क्या किया उसको प्रेजेंट किया कह लो। ठीक।
तो 14 से 18 अक्टूबर तक ये चलेगा। अब होगा क्या, तो इसके माध्यम से जो किसान है, फार्मर्स, विद्यार्थी, स्टूडेंट्स और जो आम आदमी है, उसको कृषि के क्षेत्र में क्या नवीन प्रौद्योगिकी, कौन सी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चल रही है, कुछ नया रिसर्च चल रहा है क्या, कुछ नवाचार इनोवेशन हो रहा है क्या, फसल प्रसंस्करण, क्रॉप में कुछ प्रोसेसिंग, फूड प्रोसेसिंग अगर सुने हैं ना तो प्रोसेसिंग, इसके अलावा कुछ वैल्यू एडिशन हो रहा है क्या, इसके अलावा उद्यमिता विकास, एंटरप्रेन्योरशिप का डेवलपमेंट, इन सब चीज़ों से संबंधित जानकारी या इंफॉर्मेशन जो है वो दी जाएगी। थोड़ा और डिटेल में समझें तो यहाँ पर होगा क्या, क्रेता विक्रेता सम्मेलन, तो सेलर बायर दोनों के बीच का एक कॉन्फ्रेंस है। इसके अलावा नवाचार, स्टार्टअप्स एवं उद्यमिता पर कार्यशाला, तो वर्कशॉप होगा जो कि एंटरप्रेन्योरशिप पर बेस्ड होगा और इनोवेटिव स्टार्टअप्स पर बेस्ड होगा। ठीक, इसके अलावा लघु वनोपज के प्रसंस्करण एवं निर्यात, मतलब जो लघु वनोपज हैं, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं, उनका प्रोसेसिंग और एक्सपोर्ट। ठीक है, इस पर क्या होगा, एक कॉन्फ्रेंस होगा, संगोष्ठी। नेक्स्ट, जैव विविधता संरक्षण, तो बायोडायवर्सिटी कंजर्वेशन और कृषक प्रजातियों के पंजीयन हेतु प्रशिक्षण के लिए कार्यशाला, तो वर्कशॉप होगा जिसमें कि बायोडायवर्सिटी कंजर्वेशन कैसे करना है, इन सब चीज़ों को भी क्या किया जाएगा, डिस्कस किया जाएगा। क्लियर है। बहुत सारे टेस्टिंग लैब्स हैं, परीक्षण प्रयोगशाला हैं, इनको मान्यता मिले इसी के लिए NABL, National Accreditation Board for Testing and Calibration Lab, समझ में आया? तो NABL, National Accreditation Board for Testing and Calibration Lab के द्वारा जो टेस्टिंग लैब्स हैं इनको मान्यता हेतु क्या दिया जाएगा, प्रशिक्षण दिया जाएगा या क्या किया जाएगा, तो ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके अलावा फसल में क्या आधुनिकीकरण है, क्या डिजिटलीकरण है, क्या इनोवेशन है, क्या डिजिटलाइजेशन है, इस पर भी बहुत सारी बातें होंगी। ऑल इन ऑल कह लो तो ये एक ऐसा समय रहेगा या एक ऐसा इवेंट रहेगा जिसमें कि किसान जाए चाहे बाहरी लोग जाएं, ठीक है, सबको अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। किसान जाएंगे तो उनको पता चलेगा कि किस हिसाब से नई नई चीज़ों को यूज़ करना है। बाहर का कोई व्यक्ति जाएगा तो हो सकता है उसको कोई ऐसी टेक्नोलॉजी मिल जाए जिसके चलते उसको लगे कि क्यों ना मैं भी अब क्या कर सकता हूँ, तो किसानी में अपना करियर जो है उसे क्या कर सकता हूँ, एक्सप्लोर कर सकता हूँ करके। ठीक, तो ये सब होने वाला है। मेंस और प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो प्री पॉइंट ऑफ व्यू से तो डेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर एग्रीकल्चर से संबंधित कोई ऐसे आता है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्या है, छत्तीसगढ़ बना देश में सिरमौर। ठीक, तो ध्यान रखना केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री है डॉक्टर मनसुख मांडविया। इन्होंने क्या हुआ, नई दिल्ली में आयोजित दो दिवसीय आरोग्य मंथन एक प्रोग्राम था। तो दो दिवस का प्रोग्राम था आरोग्य मंथन। बेसिकली हुआ क्या था, ये जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान PMJAY है ना, बेसिकली ये चालू हुआ है सितंबर 2018 में, तो इसको चार साल हो गया। और आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन ये चालू हुआ है 2021 के सितंबर में, तो इसको एक वर्ष हुआ। ठीक, तो इसको वन ईयर हुआ और इसको फोर इयर्स। इसी के उपलक्ष्य में एक प्रोग्राम रखा गया था जिसका नाम क्या था, आरोग्य मंथन। क्लियर है। अब बेसिकली हुआ क्या इस आरोग्य मंथन प्रोग्राम में, तो हमारे यहाँ पर जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसके माध्यम से या इसके मीडियम से जितने भी हितग्राहियों ने क्या किया है, उपचार कराया है, ट्रीटमेंट, उसमें से 50% क्या है, महिलाएं हैं। तो छत्तीसगढ़ ऐसा राज्य है पहला जिसने इतनी बड़ी संख्या में क्या किया है, इस योजना के माध्यम से महिलाओं का उपचार किया है। क्लियर है। ठीक, तो इसके लिए क्या किया गया, आयुष्मान उत्कृष्टता पुरस्कार छत्तीसगढ़ को दिया गया। साथ ही अभी जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है ना, बेसिकली इस योजना में क्या किया जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ कार्ड्स बनाए जाएंगे। समझ में आया। अब ये जो इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ कार्ड है, इसमें जो मरीज है उसकी जो बीमारी है, डायग्नोसिस है, उससे संबंधित जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब डॉक्यूमेंट्स इस हेल्थ कार्ड में रहने वाले हैं। तो इस हेल्थ कार्ड के माध्यम से क्या होगा, किसी भी हॉस्पिटल में कोई भी डॉक्टर उसे देख सकता है, इवन अपने मोबाइल फ़ोन पर पेशेंट खुद भी सारे डॉक्यूमेंट्स को देख सकते हैं, सारे रिपोर्ट्स को देख सकते हैं। तो अननेसेसरी का जो छोटा-छोटा डॉक्यूमेंटेशन होता था जिसके लिए आ, उसको मेंटेन भी करना पड़ता था, जगह-जगह जाकर पर्चियाँ कटानी पड़ती थी, सब करना पड़ता था, इन सब चीज़ों से लोग जो हैं वो क्या होंगे, बच जाएंगे। सब चीज़ जो है एक जगह पर फ़ोन में क्या हो जाएगा, उपलब्ध हो जाएगा। तो छत्तीसगढ़ ने बेसिकली क्या किया है, 9000 से ज़्यादा जो शासकीय अस्पताल हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, उनका पंजीयन या registration Ayushman Bharat digital mission में करा लिया है। और इसके लिए राज्य को राष्ट्रीय स्तर पर जो सर्वोच्च स्थान प्राप्त करने के लिए फिर से आयुष्मान उत्कृष्टता या एक्सीलेंस अवार्ड जो है वो क्या है, प्रदान किया गया है। क्लियर है? ठीक है। थोड़ा सा ना मेंस का फ्लेवर इसमें ज़्यादा है। क्या ज़्यादा है? तो दो योजना है, दोनों योजना को आप थर्टी थर्टी वर्ड्स में यूज़ कर लेना। हेल्थ से संबंधित अगर कोई भी ऐसे आता है तो इसमें आप इन फैक्ट्स को क्या कर सकेंगे, यूज़ कर सकेंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल का प्रतीक चिन्ह बने चेंद्रू द टाइगर बॉय। ठीक है, तो बेसिकली चेंद्रू जो थे, चेंद्रू मंडावी नारायणपुर के थे ये, और <clears throat> इन्हीं का जो टाइगर था उसका नाम क्या था, टेम्बू। तो 27 सितंबर जो वर्ल्ड टूरिज्म डे, विश्व पर्यटन दिवस था, इसके अवसर पर एक टूरिज्म कॉन्क्लेव 2022 हुआ कहाँ, Raipur में। मुख्यमंत्री जी वहां पर क्या हुए, शामिल हुए। ठीक है, और छत्तीसगढ़ में मोगली कहे जाने वाले जो हमारे टाइगर बॉय, पूरा नाम क्या था, चेंद्रू मंडावी, इनका जो एक मूर्ति है उसका क्या किया, अनावरण किया। ठीक है, उनका टाइगर भी है, क्या नाम है उसका, टेम्बू। क्लियर है। तो इस अवसर पर बच्चों को भी छत्तीसगढ़ के पर्यटन क्षेत्र से जोड़ने और बढ़ावा देने के लिए एक टॉकिंग कॉमिक्स जो है उसको लॉन्च किया। ठीक है, अब ये जो कॉमिक्स है टॉकिंग कॉमिक्स, बोलने वाला जी, ऐसा कॉमिक्स इलेक्ट्रॉनिक वाला। ठीक है, इसमें चेंद्रू और टेम्बू को छत्तीसगढ़ के पर्यटन आइकन के रूप में क्या किया गया है, पोर्ट्रे किया गया है, दर्शाया गया है। अब ये जो कॉमिक्स है इसके माध्यम से पूरे देश के बच्चे जो हैं उनको छत्तीसगढ़ में जो पर्यटन है, टूरिज्म है, इसके प्रति क्या किया जाएगा, जागरूक किया जाएगा। सब लड़का लोग देखेंगे, खिलौना टाइप है, बघवा है, और मन के नानकन लड़का उसको देखेंगे और फिर वो बजेगा, कुछ कुछ बोलेगा, अच्छा बोलते नारायणपुर जाए लगी करके जाएंगे नारायणपुर देखने के लिए। ठीक है, अच्छा, अब उसी दिन कॉन्क्लेव में और क्या हुआ, छत्तीसगढ़ राज्य का जो पर्यटन मंडल है, टूरिज्म बोर्ड और आईआरसीटीसी, इसके बीच एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है वो भी साइन किया गया। और इसके अंतर्गत आईआरसीटीसी क्या करने वाला है, तो ध्यान रखना, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर छत्तीसगढ़ के जो पर्यटन स्थल हैं उनका क्या करेगा, प्रचार प्रसार करेगा। मतलब उनको क्या करना है, प्रमोशन करेगा कह लो एक तरीके से। ठीक है, एडवर्टीज करेगा, प्रमोट करेगा। तो भारत में जो सभी राज्य हैं वहाँ के पर्यटक छत्तीसगढ़ की तरफ क्या होंगे, आकर्षित होंगे। क्वेश्चन प्री से संबंधित है, किसके साथ हुआ है एमओयू ये पूछ सकता है। पिछले स्लाइड पर भी थोड़ा सा प्री से संबंधित है, पूछ सकता है। छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल जो है उसके प्रतीक चिन्ह कौन बने हैं, तो चेंदरू और टेम्बू, याद रखना।
चलिए अब Chhattisgarh chief minister trophy international grand masters chess tournament जो हम लास्ट टाइम देखे थे वो खत्म हो गया, ठीक है। Raipur में आयोजन हुआ था, अच्छी बात है। विजेता कौन रहे? तो ग्रैंड मास्टर पेंसुलिया लेवन जॉर्जिया के, और उपविजेता शेवचेंको बोरिस रूस के। तो प्री से संबंधित है ये, कौन जीता कौन हारा, तो फर्स्ट कौन रहे और रनर अप कौन रहे, इसको देख लीजिएगा। चलिए आज के लिए लास्ट, तो स्वच्छता सर्वेक्षण जो है उसका इंडियन स्वच्छता लीग हुआ, उसमें छत्तीसगढ़ के 8 शहरों को बढ़िया बढ़िया कुछ ना कुछ प्राइजेस मिले हैं कह लो, ठीक है। तो फर्स्ट रैंक की अगर बात करें तो 15,000 से कम आबादी वाले नगरीय निकाय में भटगांव है, माना कैंप है। 15 से 25,000 वाले आबादी की श्रेणी में खैरागढ़ को फर्स्ट प्राइज मिला है या फर्स्ट प्लेस मिला है कह लो। 25,000 से 50,000 की आबादी वाले जो निकाय हैं उसमें जशपुर, कोंडागांव फर्स्ट प्लेस पर है। 50,000 से 1 लाख में बिरगांव, 1 लाख से 3 लाख में अंबिकापुर। क्लियर है। तो 15,000 से कम वाले में भटगांव है, माना कैंप है। 15 से 25 खैरागढ़, 25 से 50 में जशपुर, कोंडागांव, 50,000 से 1 लाख बिरगांव, यही अपना Raipur वाला, 1 लाख से 3 लाख में अंबिकापुर। अब सेकंड प्राइज या सेकंड प्लेस कहना चाहिए, दूसरा स्थान 10 लाख से अधिक आबादी वाले में Raipur, ठीक है। अब पुरस्कार समारोह जो है वो ताल कटोरा स्टेडियम न्यू दिल्ली में क्या है, आयोजित किया जाएगा, ठीक बात है। आज़ादी का जो अमृत महोत्सव है उसके अवसर पर स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 का पुरस्कार वितरण फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2022 को न्यू दिल्ली में किया जा रहा है आयोजित। क्लियर है। थोड़ा सा प्री पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा है इंपॉर्टेंट, कोई एक कैटेगरी देगा इसमें छत्तीसगढ़ का कौन सा नगर फर्स्ट आया है, सेकंड आया है, इस प्रकार से क्वेश्चन जो है वो क्या करेगा आपको पूछ लेगा। चलिए तो न्यूज़ इस बार का इतना ही है, सीधा क्वेश्चंस पर आते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार की हमर बेटी हमर मान अभियान किससे संबंधित है? चार ऑप्शंस हैं, ज़रूर कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट क्या है, मध्य भारत का सबसे बड़ा ज्योति कलश भवन कहाँ बनेगा? तो ये मैं आपको बता देता हूँ, दंतेश्वरी मंदिर में बनेगा। ये न्यूज़ अपन ने कवर नहीं किया है, मैंने सीधा क्वेश्चन में डाल दिया है, ठीक है। अगला, द टाइगर बॉय के नाम से कौन विश्वविख्यात है? ये तो अब भी जस्ट देखें अपन। और फाइनली लास्ट, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल और किसके बीच एमओयू हुआ है, ये भी देख चुके हैं। चलिए तो वीडियो बड़ा छोटा सा था बट ज़रूरी था ताकि कंटिन्यूटी बढ़ी रहे और साथ में क्या हो, समय भी अपना कंप्लीट होता चले कि 30 सितंबर तक हो चुका है, ठीक। तो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे डिस्कस कर लिए, मैंने बता दिया। और अब जो है आप सभी से मैं मिलूंगा अक्टूबर के मंथ के वीडियोस को लेके। चलिए तो आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.